रीवा के सगरा थाना अंतरगत टिकुरी साकेत बस्ती में मंगलवार देरात साढ़े तीन बजे अग्यात जंगली जानवर ने दहशत का महौल निर्मित कर दिया जिसने दो मवेशियों का शिकार कर लिया हमने में एक महिला बाल बाल बची महिला घर के बाहर खड़ी थी जानवर ने पीछा किया तो महिला दोड़ कर घर के भीतर भागी जानकारी की मताबिक दिनेश शाकेत के घर में जानवर ने एक बकरी और बच्छडे का शिकार किया है लोगों ने बताया कि जानवर खुंखार था जिसकी पूच काफी लंबी थी आखे चमक रही थी लेकिन अंधेरी की बज़े से हम उसे पहचान नहीं सके मामला रीवा जिला मुख्याले से करीब आठ किलो मीटर की दूरी परिस्थित टिकुरी गाओं का है जो घनी आबादी वाला शेत्र है दियफो अनुपम शर्मा की मुताबिक घटना की सूचना मिलने के बाद वन विभाग की टीम मौके पर पहुची पद चिन्ह और शिकार करने के तरीके को देख कर लग रहा है कि जानवर तेंदवा या फिर लकर बगधा हो सकता है फिलहाल बन विभाग की टीम पूरे घटना क्रम की जाच कर रही है यह दो देख लिए लोता रहा है चहरा के कुछ हाओ वहाओ दिखा न कहा हो कि आगे इतना बड़ा संधी हो रहा तो अब आच्छे बेलकुल पतला रहा तो मासे तो अच्छा का होई जगा थैंगाओ का है को रहा है